आप सभी को जय श्री श्याम। कैसे आप सब? उम्मीद है सब अच्छे होंगे। प्रेमियों, धीरे धीरे पितरों की सीरीज आगे बढ़ती जा रही है, आप लोग प्यार देते जा रहे हो, बड़ी अच्छी बात है। आज का टॉपिक है कि पितरों को मजबूत कैसे बनाएं। पितर घर में भी आ चुके हैं, उनका स्थान भी दिया जा चुका है, हमारे घर में बरकत भी शुरू हो चुकी है। जैसे कि मैं काफी लोगों को बोलता हूं कि किसी शक्ति का मिलना बड़ी बात नहीं होती, उस शक्ति को संभाल पाना बहुत बड़ी बात होती है। अब आपको आपके पितर देवता मिल चुके हैं। पहले की सारी वीडियो हमने बना दी है, नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी अगर कोई नया प्रेमी है तो। हमने अपने फेसबुक का पेज भी दिया है, वहां भी आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो, कोशिश करेंगे आपके सवालों के जवाब देने की। तो अब मेन बात आती है कि पितरों को मजबूत कैसे रखें। ध्यान रहे, हर एक अमावस्या निकालनी है आपको। महीने में एक अमावस्या आती है, हर अमावस्या को पितरों की विधि पूर्वक पूजा करनी है और इस दौरान आपको पूर्ण शुद्धता का ध्यान रखना है, चाहे आप मेल हो चाहे आप फीमेल हो, पूर्ण शुद्धता का ध्यान आपको रखना है। अमावस्या को सुबह सूर्योदय के समय से ही स्नान आदि से निवृत्त होकर घर में अच्छा सा भोजन बनाएं, पितरों का नाम लें, पितरों को याद करें, पितरों के घर में भजन चलाएं, हनुमान चालीसा, गणेश चालीसा, पितर चालीसा या जो कुछ भी आप कर सकते हो उनके निमित्त करें। और हमेशा अमावस्या के दूसरे पहर में पितरों की पूजा की जाती है, यानी कि नौ बजे के बाद बाद। तो दूसरे पहर में पितरों की पूजा करें, उन्हें अन्न, जल, भोजन, कपड़े इत्यादि जो भी आप कर सकते हो हर महीने उनका करें। कम से कम साल में दो बार अपने पितरों के नाम से पांचों कपड़े भी दान दें। उनको साल में दो बार कहीं ना कहीं किसी तीर्थ पर जो आपके आसपास हो, जो आपके नजदीक हो, वहां स्नान करवा के लेके आए। पितरों के निमित्त जाप आप करते रहें, ज्यादा कुछ नहीं, एक माला, अगर एक माला भी कर सकते हो और कुछ नहीं कर सकते तो एक अमावस्या का नियम बना लो कि अमावस्या के दिन हम ग्यारह माला अपने पितरों के नाम की करेंगे। माला रुद्राक्ष की होनी चाहिए, आप रुद्राक्ष की माला से अपने पितरों के लिए जाप कर सकते हो, उससे आपके पितर प्रसन्न होंगे, मजबूत बने रहेंगे। ध्यान रखें, घर में किसी भी प्रकार की मांस मिट्टी का सेवन, मदिरा का सेवन नहीं होना चाहिए। अगर करते हो छोड़ दो, दूसरा कोई रास्ता नहीं है, कोई भी रास्ता नहीं है। अब कोई महिला हमारे पास कमेंट ना करे कि हमारे घर में शराब पीते क्या, कोई उपाय नहीं है हमारे पास, बिल्कुल क्लियर बात है, छोड़ना ही पड़ेगा, दूसरा कोई भी रास्ता नहीं है। अगर चाहते हो घर में सुख शांति बनी रहे, हर प्रकार के नशे से किनारा करना पड़ेगा। हाँ, बीड़ी या हुक्का ये चीज चल सकती है, ये पितरों के लागू होती है, ये स्वीकार होती है। अगर आपके यहाँ कोई शक्ति आती है, बोलती है कि मैं आपका पितर हूं, मुझे शराब चाहिए, वो झूठ बोल रही है। पितरों को कोई शराब नहीं चाहिए। हाँ, वो बीड़ी या हुक्के का सेवन कर सकते हैं, इसमें कोई गलत बात भी नहीं है। अगर आप बीड़ी या हुक्का नहीं पीते और पितृ देवता आते हैं तो उनसे भी आप बोल सकते हो कि हम आपके यहाँ स्थान पर आपके लिए बीड़ी या हुक्का रख देंगे, आप वहीं स्वीकार करो, तो वो भी स्वीकार कर लिया जाएगा। इस बात का भी आप विशेष ध्यान रखें।
तो ये कुछ जरूरी बातें थी, जरूरी नियम थे जिनका आपको पालन करना चाहिए। अगर पालन करोगे तो जो शक्ति आपके पास वो दिन प्रतिदिन मजबूत होती जाएगी। और घर में भी उनका जिक्र ये तो कर सकते हो, उठते बैठते खाते जो भी काम करते हो उस समय पितरों को याद किया करो। नाम पता है नाम लिया करो, नाम नहीं पता हे मेरे अच्छे और सच्चे पितर देवता आपकी जय हो, हे मेरे पितर देवता आपकी जय हो। ऐसे करके आप घर में ऐसा माहौल क्रिएट कर दीजिए कि आपके पितरों को वो बल मिलता रहे, आपके पितर मजबूत रहे, कोई भी चीज आपको छू भी नहीं सकती। पितर देवता बहुत बड़ी शक्ति होते हैं। उम्मीद करते हैं आपको आपके सवाल का जवाब मिला होगा। अन्य प्रेमियों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करें ताकि उन्हें भी ये जानकारी मिल सके। जय श्री श्याम।